हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल लैंड ऑफ वीडियोज़ में। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, जो कि है फ्यूल सप्लाई के कंपोनेंट्स। तो आज हम डिस्कस करेंगे components of fuel supply in petrol engine. तो इसमें कौन कौन से कंपोनेंट होते हैं petrol engine में, तो आइए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो डिस्कस करते हैं कंपोनेंट्स। सबसे पहले हम कंपोनेंट्स इनके पढ़ लेते हैं कौन कौन से हैं। तो फ्यूल सप्लाई में सबसे पहले आता है fuel tank, फिर आता है Sedimentor, फिर आता है fuel pump, फिर fuel filter और फिर आता है एक इनका carburetor. उसके बाद ही फ्यूल जो है वो inlet manifold में जाता है, जहाँ पे हम जहाँ पे engine पिस्टन सिलेंडर अरेंजमेंट होता है और वहाँ पे फ्यूल कंप्रेस होता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसके fuel tank के बारे में। तो fuel tank एक मेजर मेजर कंपोनेंट है ये फ्यूल सप्लाई का। तो इस fuel tank में हम अपने फ्यूल को स्टोर करके रखते हैं। fuel tank जो होता है वो शीट मेटल का बना होता है और ये हमारे व्हीकल के व्हीकल के रेयर साइड या साइड साइड में ये माउंट होता है। इसके इसके अंदर एक कैप कैप लगी होती है जहाँ से हम फ्यूल को अंदर भरते हैं। इस कैप में एक माइन्यूट होल होता है जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर को बना कर रखता है और अवॉइड करता है कि अंदर कोई वेपर लोक ना हो। इस fuel tank के नीचे एक ड्रेन प्लग लगा होता है। जब भी हमें फ्यूल को निकालने की ज़रूरत होती है तो हम इस ड्रेन प्लग का यूज़ करके हमारे फ्यूल को बाहर निकाल सकते हैं ईज़िली। अब बात करते हैं इसके अगले कंपोनेंट के बारे में, जो कि है एक Sedimentor. तो Sedimentor एक सिलेंड्रिकल शेप्ड का एक स्मॉल टैंक होता है जो कि एनक्लोज्ड होता है, बंद होता है और fuel tank and fuel pump के बीच में लगा होता है। इसके अंदर एक फ्लोट सिस्टम होता है। तो Sedimentor का बेसिकली काम ये है कि अगर फ्यूल में कोई भी फॉरेन एलिमेंट्स आ जाते हैं, जैसे कि फ्यूल में किसी वजह से वाटर पड़ा गया बारिश के कारण, तो अगर फ्यूल में कोई पानी वगैरह <laughs> के पार्टिकल्स होते हैं तो ये Sedimentor उसे अलग करने का काम करता है। जब भी वाटर के कोई पार्टिकल्स इसमें फ्यूल में आ जाते हैं तो जो Sedimentor है उसके अंदर जो फ्लोट चेम्बर लगा होता है, जो कि पानी भारी होता है इसलिए वो नीचे की तरफ रहता है, जिससे हमारा फ्लोट ऊपर ऊपर की तरफ आ जाता है, जिससे ड्राइवर को एक इंडिकेशन चला जाता है कि इसमें कुछ पानी के पार्टिकल्स हैं। तो हम जो ड्राइवर होता है वो ईज़िली ड्रेन प्लग का यूज़ करके पानी को बाहर निकाल सकता है। अब बात करते हैं इसके अगले कंपोनेंट के बारे में, जो कि है fuel pump. तो fuel pump एक इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट है फ्यूल सप्लाई का। fuel pump जो होता है वो उसका बेसिकली काम ये होता है कि वो fuel tanks से फ्यूल को पंप पंप करता है इंजन के अंदर। मतलब कि वो fuel tank से फ्यूल को खींचता है और आगे आगे सप्लाई प्रोवाइड करता है इंजन में।
जो fuel pump होते हैं वो हमारे पास दो तरह के होते हैं। एक होता है एसी मैकेनिकल fuel pump और दूसरा होता है एसयू इलेक्ट्रिकल fuel pump. तो जो एसी मैकेनिकल fuel pump होता है वो मैकेनिकली ऑपरेट होता है। उसमें एक रॉकर आर्म लगी होती है जो जो कैम द्वारा ऑपरेट की जाती है।
और बात करें अगले fuel pump के बारे में तो वो इलेक्ट्रि इलेक्ट्रिकल fuel pump होता है। Electrical fuel pump electrically operate करता है। इसमें ब्रेकर पॉइंट्स लगे होते हैं जो जो इसके पंपिंग चेम्बर को ऊपर ऊपर नीचे करते हैं, जिसकी वजह से फ्यूल अंदर सक होता है और आगे fuel tank से फिर आगे इंजन की तरफ जाता है। अब बात करते हैं इसके अगले कंपोनेंट के बारे में। तो अगला कंपोनेंट है फ़िल्टर्स। fuel filters एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है इसके, क्योंकि fuel filter जो होते हैं वो फ्यूल को छानने का काम करते हैं। अगर फ्यूल में कोई भी इम्प्योरिटीज़ आ जाती हैं तो fuel filters आगे उस डर्ट को नहीं जाने देते और जो क्लीन फ्यूल होता है वो आगे इंजन की तरफ जाता है। इससे इंजन की जो एफिशिएंसी है वो इंक्रीज़ होती है। जो fuel filters होते हैं हमारे के पास दो टाइप के होते हैं, एक प्रीलिमिनरी fuel filter होता है, एक सेकेंडरी fuel filter होता है। जो प्रीलिमिनरी fuel filter होता है वो एक बाउल शेप का fuel filter होता है जिसके अंदर अंदर परफोरेटेड ट्यूब लगी होती है और फ़िल्टर एलिमेंट लगा होता है। जब भी फ्यूल एक साइड से आता है और वो बीच में से बीच में से फ़िल्टर फ़िल्टर होकर परफोरेटेड ट्यूब में से आगे fuel filter ऑयल जाता है इंजन के पास। तो सेकेंडरी जो fuel filter होता है वो भी ऐसा ही होता है बिल्कुल, बस उसमें दो दो बाउल्स लगे हैं होते हैं, दो फ़िल्टर लगे होते हैं। मतलब इसकी एक्यूरेसी ज़्यादा होती है फ्यू फ्यूल को अच्छी तरह छानने की, क्योंकि इसमें दो तरह के दो fuel filters लगे होते हैं। जब भी फ्यूल एक साइड से आता है वो पहले फर्स्ट बाउल में से फ़िल्टर होकर सेकंड बाउल में जाता है, फिर सेकंड बाउल में से अच्छी तरह फ़िल्टर होके आगे जा आगे इंजन में जाता है। जो फर्स्ट वाला होता है वो वो कोर्स वाले डर्ट कोर्स एलिमेंट्स को निकालता है और जो सेकंड वाला बाउल होता है वो फाइन एलिमेंट्स को निकालता है जो इसमें फॉरेन पार्टिकल्स होते हैं। अब बात करते हैं इसके अगले कंपोनेंट के बारे में जो कि है इसका carburetor. carburetor एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है इसका। तो carburetor जो होता है वो जहाँ जब पीछे से फ्यूल आता है तो carburetor उसे एयर के साथ मिक्स मिक्स करने का काम करता है। मतलब ये एयर फ्यूल में मिक्सचर बनाता है और आगे इंजन में भेजता है। इसमें थ्रोटल वाल्व लगा होता है, इसमें एक फ्लोर चेम्बर लगा होता है जो जहाँ से फ्यूल आगे एयर के साथ मिक्स होता है और आगे इंजन में जाता है। आगे जो इसका आखिरी कंपोनेंट है वो है इसका inlet manifold. तो जब भी carburetor एयर फ्यूल मिक्सचर को बना लेता है तो वो जब हम थ्रोटल वाल्व को ओपन करते हैं तो वो inlet manifold से होकर पे जो भी पिस्टन सिलेंडर होता है, सिलेंडर के अंदर से एक फाइनली स्प्रे स्प्रे होता है फ्यूल इंजेक्टर द्वारा। तो बस फ्यूल inlet manifold का इतना ही काम है कि ये carburetor से फ्यूल को आगे आगे सिलेंडर में भेजता है फ्यूल इंजेक्टर के द्वारा एक फाइन स्प्रे में। तो दोस्तों आज का video बस यहीं तक था। तो अगर video अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.